सुबह के आठ बजे।
अरे भैया आप देखिए गलत फहमी हुआ है हम रवीश कुमार नहीं है। अरे सुनो तो देखो अरे गुदगुदी हो रहा है। नहीं भाई देखो अम्मा कसम पत्रकारिता छोड़ देंगे हमको पेलिएगा नहीं बस प्लीज़। क्या रोल कर लिया क्या तुमने? नमस्कार दोस्तों मैं रामालिंगम यादव आपका स्वागत करता हूं अ day with के नए एपिसोड में। कहा जाता है कि जब सफलता के सभी दरवाजे बंद हो जाते हैं तो एक और दरवाजा खुलता है, ये वाला Bigger Boss के घर का दरवाजा। इस घर में एंट्री इस घर में एंट्री मात्र उन्हीं लोगों को मिलती है जिन्होंने जीवन में कुछ नहीं उखाड़ा हो। तो आइए एंट्री लेते हैं। Bigger Boss का घर सरप्राइजेस से भरा हुआ है। पहला सरप्राइज ये है और मुझ पे कैमरा रखो तुम। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा नाचते हैं आप लोग।
सुबह के नौ बजे।
Bigger Boss
अंधे हो क्या बे? दिख नहीं रहा मैं दिख रहा हूँ।
हाँ दिख रहा है।
My self Chandrachur Trivedi उर्फ CCTV.
ओ।
Hello, check mic check. Bigger Boss घर में वाइल्ड कार्ड एंट्री रामालिंगम का हार्दिक स्वागत करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. आओ आलिया भट्ट। वाह। So how are you Bigger Boss?
बातचीत के लिए सिर्फ हिंदी भाषा का प्रयोग करें।
Ji Yes sir.
Do you understand?
अरे वो Bigger Boss, वो आपने सलमान भाई से बात की थी क्या मुझे अगले सीजन में लेने के लिए?
चंद्रचूड़, क्या आपने अपने सारे कार्य समाप्त कर लिए?
कब का कर दिया?
बहुत ही उम्दा प्रदर्शन आपको मिलता है।
Luxury budget.
नहीं, एक और गुप्त कार्य। अधिक जानकारी के लिए स्टोर रूम में संपर्क करें। तो बताइए रामालिंगम, क्या लेंगे आप, चाय, कॉफी या टास्क?
जी नाश्ता तो मैं सुबह घर से करके आया था तो टास्क थोड़ा हैवी हो जाएगा, बाकी चाय ली जा सकती है।
तो किचन में जाइए और बर्तन मांज के दो कप चाय बनाइए।
Bigger Boss मैं आपका इंटरव्यू लेने आया हूँ। आप
चीनी एक चम्मच। सुबह के ग्यारह बजे।
ये लीजिए, ये लीजिए Bigger Boss आपकी चाय।
कुछ मत कहिए रामालिंगम, Bigger Boss समझ सकते हैं कि उनसे मिलने की खुशी में आपका गला भर आया है।
नहीं नहीं भरा नहीं है, खराब हो गया है।
ओ, तो इससे पहले कि आप चाय में थूक दें, Bigger Boss आपको कुछ देना चाहते हैं। सामने जो ड्रॉवर है उसे खोलिए।
ये वाला। अरे वाह, reason to stay alive bye भाई।
ये वाला नहीं, दूसरा वाला।
अरे विक्स, ये हुई ना बात Bigger Boss. एक मिनट, इसमें जिंजर वाला नहीं है।
मेंथॉल ट्राई करो, वो भी अच्छी है।
हम्म, लेकिन मैं हनी ट्राई करूंगा क्योंकि मेरी गर्लफ्रेंड मुझे प्यार से हनी बनी बुलाती है।
रामालिंगम, वो देखो 2000 का छुट्टा।
कहाँ? नॉटी Bigger Boss, ये देखो हनी वाली गायब हो गई। चमत्कारी Bigger Boss.
हम्म, मजा आ गया।
हम्म, thank you Bigger Boss. अब समझ आया कि आपका गला कभी खराब क्यों नहीं होता Bigger Boss.
After instant relief.
तो चलिए इंटरव्यू की शुरुआत करते हैं। तो Bigger Boss जी, मेरा पहला सवाल आपसे काफी ऑब्वियस सवाल है और ये कई बार आपसे पूछा गया होगा।
यही ना कि आप दिखते क्यों नहीं, सामने क्यों नहीं आते?
नहीं, मेरा पहला सवाल यह है कि आप एक औरत क्यों नहीं है? क्या इस देश में Bigger Boss बनने का अधिकार सिर्फ पुरुषों को है, सिर्फ मर्दों को है? जवाब दीजिए।
ऐसी बात नहीं है।
तो कैसी बात है, जवाब दीजिए सर, हमें बताइए। क्या आपको नहीं लगता कि आपका यह रवैया इस देश के, इस पुरुष प्रधान देश के असामाजिक तत्वों को बढ़ावा दे रहा है, उन्हें प्रोत्साहित कर रहा है? जवाब दीजिए।
प्ले।
तो मेरा आखिरी सवाल यही है कि आप दिखाई क्यों नहीं देते, आप लोगों के सामने क्यों नहीं आते?
तुमने कभी हवा को देखा है?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
तुमने कभी सोच को देखा है?
नहीं।
तुमने कभी बिजली, emotion, taste, gravity, radio waves, dark matter, black hole और बॉम्बे वेलवेट देखी है?
अरे नहीं देखी, बिल्कुल नहीं देखा है भाई।
मगर वो तो है ना।
हाँ तो तो क्या मतलब?
मतलब कभी कभी लगता है कि अपुनिच भगवान है और भगवान लोगों के सामने नहीं आते।
ओए छोटे, एक दिन के लिए लोनावला वाला घर मिलेगा क्या? इस वीकेंड पे वार करना है।
अरे भाई आपका ही घर है, चाहो तो आग लगा दो।
और सुन, कैमरा ऑफ कर दियो क्योंकि पार्टी में होने वाला है टू मच फन। ए पुलकित, चल पैक बना। ए अरबाज, चखना लेके आना।
हाँ तो रामालिंगम, क्या बोल रहा था मैं?
आप कहाँ कुछ बोल रहे थे, बोल तो बस हो रहे थे।
मैं इंटरव्यू की बात कर रहा हूं।
जी हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि अगर आप लोगों के सामने नहीं आएंगे, अगर आप दिखाई नहीं देंगे, तो लोगों को पता कैसे चलेगा कि आप दिखते कैसे हैं?
भीड़ तो देखी होगी ना आपने, हैं? भीड़ से ही कोई एक शक्ल चुन लीजिए, मैं वो हूं।
ये क्या है Bigger Boss?
मिमिक्री साहब, मिमिक्री। मेट्रो के दरवाजे दाईं तरफ से खुलेंगे। तुम ही डायल की लेला क्रमांक विक्स की गोली लो, खिच खिच दूर करो।
जी हाँ, बस बस बस, मैं समझ चुका हूँ। जी हाँ, मैं समझ चुका हूँ कि Bigger Boss शो खत्म होने के बाद पापी पेट के सवाल के लिए यहाँ वहां मुंह मारते फिरते हैं। बहरहाल अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं, जो कि थोड़ा संगीन सवाल है।
ये सवाल है कि अधिकतर लोगों का मानना है कि आपका शो स्क्रिप्टेड है। तो जैसा कि स्क्रिप्ट में लिखा है कि ये शो स्क्रिप्टेड नहीं है। इधर आओ। Bigger Boss जी, मैं जानना चाहूँगा इस फ़ोटो के पीछे का क्या राज है?
ये मिस्टर इंडिया के बर्थडे की फ़ोटो है। मैंने और आदित्य चोपड़ा ने इतनी धूम मचाई थी कि आंटी को पुलिस बुलानी पड़ गई थी। ये पुलिस आने के बाद की फ़ोटो है।
और ये वाली तस्वीर।
अंधे हो क्या? दिखाई नहीं देता। वो खाली फ्रेम है।
तो चलिए अब दोस्ती से आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं प्रेम की, प्यार की। तो Bigger Boss जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपको जीवन में पहला प्रेम कब मिला था? पहली बार प्यार कब हुआ था?
पहला प्यार? पहला प्यार की तो याद ही मत दिलाओ मियाँ।
क्या हो गया? ए!
बेवकूफ़ इंसान।
म, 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 म,
साले! रुला दिया ना Bigger Boss को। अब डिप्रेशन उनको होगा झेलना मेरे को पड़ेगा। तू तो चला जाएगा इंटरव्यू लेके। रात भर बैठ के पैक मेरे को बनाने पड़ेंगे।
हाँ तो मैंने बोला तुम्हारे Bigger Boss को प्यार करने के लिए।
Bigger Boss के बारे में एक शब्द नहीं सुनूँगा मैं।
देखिए Bigger Boss, आपका नौकर फ़िज़िकल हो।
नौकर नहीं हूँ मैं। अगले सीज़न का विनर हूँ। स्क्रिप्ट याद करके पूरी रिहर्सल भी कर ली है। देखिए Bigger Boss इस घर में मैं रहूँगा या तो ये आदमी।
देखिए Bigger Boss, मैं क्रांतिकारी पत्रकार हूँ, मैं अपना इंटरव्यू पूरा करके जाऊँगा, तुम देख लो बेटा अपनी।
आप मुझे अभी के अभी कन्फेशन रूम में बुलाइए।
हाँ और वही बंद करके रखिए इसको।
क्या टंटापा लगा रखा है तुम लोगों ने? Bigger Boss को ठीक से रोने भी नहीं देते।
आप इस आदमी को बाहर निकालिए, नहीं तो मैं अभी के अभी इस घर की दीवार फांद के निकल जाऊँगा, अगर सीढ़ियाँ मिल गई तो।
अरे नहीं नहीं। अगर तुम चले गए तो मेरे लिए पैक कौन बनाएगा? तुम में से आज कौन बाहर जाएगा, इसका फैसला इस टास्क से होगा। चिड़िया उड़, खलीसी उड़, एयर होस्टेस उड़, किंगफिशर उड़। मैं एयरलाइंस की बात कर रहा था। सीसीटीवी, ये टास्क आप हार गए।
सुनो ना Bigger Boss एक बार फिर से खेलते हैं।
चल भाग। Bigger Boss रामालिंगम को इस जीत की हार्दिक बधाई देते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद Bigger Boss, काफ़ी खुश हो। मैं जानता था कि मुझ जैसा पत्रकार, मुझ जैसा क्रांतिकारी पत्रकार ही इस तरीके के प्रतियोगिता का विनर हो सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। यो।
एक महीने बाद।
ज़िंदगी नरक हो गया रे। कहाँ फंसा दिया रे Bigger Boss.